उर्मिला ने अपने सफर की शुरुआत एक चाइल्ड एक्टर के तौर पर की थी। उर्मिला ने करीब तीन साल की उम्र में बी आर चोपड़ा की फिल्म कर्म 1977 और श्रीराम लागू की मराठी फिल्म जाकोल 1980 और श्याम बेनेगल की अपराध ड्रामा कलयुग 1980 में काम किया था। शेखर कपूर की मासूम उन्नीस सौ तिरासी में शानदार एक्टिंग करने के बाद एक चाइल्ड स्टार के रूप में उर्मिला के फैन फॉलोइंग बढ़ गई। मासूम के बाद उर्मिला ने प्रवीण भट्ट की भावना उन्नीस सौ चौरासी के विश्वनाथ की सुर संगम उन्नीस सौ पिचासी, राहुल अवेल की डकैत उन्नीस सौ सतासी और कल्पतरु की। उर्मिला ने बतौर लीड हीरोइन काम की शुरुआत उन्नीस सौ नवासी की मलयालम ब्लॉकबस्टर चाणक्यन से की। उर्मिला ने अपना बॉलीवुड सफर सुपरहिट नरसिम्हा उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू किया। उर्मिला ने चमत्कार, द्रोही और गायम जैसी सफल फिल्मों में काम किया। उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ चौरानवे में उर्मिला ने ज्यादा सफल फिल्में नहीं दी। इनमें ऋषि कपूर के साथ श्रीमान आशिक, अजय देवगन के साथ बेदर्दी और जुगल हंसराज के साथ आ गले लग जा शामिल हैं। उर्मिला की फ्लॉप फिल्मों का सिलसिला उस फिल्म के साथ खत्म हुआ जिसने उन्हें उस वक्त का बड़ा सितारा बना दिया। राम गोपाल वर्मा के डायरेक्शन में बनी रोमांटिक कॉमेडी रंगीला उनके लिए एक सक्सेसफुल फिल्म साबित हुई। इस फिल्म में उर्मिला ने एक्ट्रेस बनने की ख्वाहिश रखने वाली एक लड़की का रोल किया था। आमिर खान और जैकी श्रॉफ के साथ आए रंगीला को क्रिटिक्स से लेकर जनता तक सभी का प्यार मिला। फिल्म को 8 सितंबर उन्नीस सौ पचानवे को सिनेमाघरों में रिलीज किया गया था। रंगीला की सक्सेस के साथ उर्मिला रातों रात सेंसेशन और सुपरस्टार बन गईं। बताया जाता है कि इस फिल्म का बजट महज 4.5 करोड़ रुपए था, जबकि फिल्म ने 33 करोड़ रुपए की कमाई की। खबरों के मुताबिक शुरुआत में लीड रोल के लिए श्रीदेवी के साथ रवीना टंडन पर भी विचार किया गया था। हालांकि बाद में मिली जोशी के किरदार के लिए उर्मिला को फाइनल कर लिया गया। इसी तरह बताया जाता है कि मुन्ना आमिर खान के लिए शाहरुख खान पर विचार किया गया था, लेकिन शाहरुख बम्बिया टपोरी के रोल में इंटरेस्टेड नहीं थे। राज जैकी श्रॉफ के सपोर्टिंग रोल के लिए अनिल कपूर और सलमान खान से बात की गई थी, लेकिन उन्होंने अपने बिजी शेड्यूल के चलते फिल्म रिजेक्ट कर दी। एक इंटरव्यू में आरजीवी ने खुलासा किया कि द्रोही के दौरान एक गाने के लिए कोरियोग्राफर नहीं आए थे, इसलिए उन्होंने उर्मिला से पूछा कि क्या वह खुद डांस करेगी और वह मान गईं। वर्मा ने कहा कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया और तभी उन्होंने उर्मिला के साथ रंगीला बनाने का फैसला किया।